Assalamualaikum, कैसे हैं आप सब। तो आज मैं upspecialzaika में लेकर आई हूँ भिंडी की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी। तो आज हम बनाएंगे Aloo Bhindi recipe. आलू एक ऐसी सब्ज़ी है जिसे हर कोई खाना पसंद करता है और मोस्टली वेजीज़ में आलू ज़रूर ऐड होती है। तो आज मैं इसी का ही कॉम्बिनेशन लेकर आई हूँ भिंडी के साथ। तो इसे खाएंगे हम गर्मा-गर्म ताज़े पराठे के साथ। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे इस मज़ेदार Aloo Bhindi की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पर लिया है एक बड़े साइज़ का आलू और आलू को मैंने पील कर लिया था। अब हमें इसको कैसे कट करना है वो सबसे पहले हम देख लेते हैं। तो पहले मैंने बीच में से आलू को कट कर लिया है और ऐसे इसको बीच में से भी कट कर लेंगे और लंबे लंबे स्लाइसेस में इसको कट करके हम पानी में डाल देंगे। इससे क्या होगा, हमारे जो आलू का कलर है वो काला नहीं होता है। तो बस मैंने इसमें एक बड़े साइज़ का ही आलू लिया है। आप भिंडी के हिसाब से आलू की क्वांटिटी को रख सकते हैं। अब सिंपली हमें जो भिंडी का, अ, स्टार्टिंग का पार्ट होता है उसको कट कर देना है और बीच में से ऐसे भिंडी को कट कर लेना है बिल्कुल लास्ट तक। अब इसके ये टू पीसेस हो गए हैं। इन टू पीसेस में से भी हमें फोर पीसेस करना है। इसको एक साथ करके हमें ऐसे फोर पीसेस में कर लेना है और अब इसको बीच में से कट लगा देना है। देखिए ऐसे ही ऐसे ही हम सभी भिंडी को कट कर लेंगे। तो मैंने करीब यहाँ पर, अ, पाव भर के करीब भिंडी ली थी और भिंडी को अच्छे से वॉश कर लिया था और वॉश करके इसे हवा में रख दिया था। इससे क्या होता है, जो भिंडी में हमारा लार होता है वो जब हम भिंडी की रेसिपी बनाएंगे तो वो लार नहीं निकलेगा। तो आप भी अच्छे से वॉश करके हमेशा इसको हवा में सूखने के लिए रख दें। अब हमने सभी भिंडी को कट कर लिया है। अब यहाँ पर मैंने लिया एक पैन। पैन में ऐड करेंगे सबसे पहले हम एक बड़े चम्मच के हिसाब से मस्टर्ड ऑयल। तो भिंडी, करेला और बैंगन ये कुछ, अ, सब्ज़ी ऐसी होती हैं जो कि सिर्फ मस्टर्ड ऑयल में ही बनकर इनका टेस्ट खिल कर आता है। तो मेरे कहने से आप इस रेसिपी को मस्टर्ड ऑयल में ही बनाइएगा। और जब ऑयल आपका गर्म हो जाए तो इसमें ऐड कर देंगे हम हाफ़ टी स्पून ज़ीरा, हाफ़ टी स्पून सौंफ, हाफ़ टी स्पून सरसों और चुटकी भर मैंने यहाँ पर ऐड करी है हींग और सूखी लाल मिर्च, हरी मिर्च। तो सूखी लाल मिर्च मैंने यहाँ पर दो ली हैं और हरी मिर्च मैंने यहाँ पर मीडियम साइज़ की तीन ली थी, जिन्हें, अ, मोटा-मोटा सा चॉप कर लिया था। और जब ये हल्के से ऑयल में फ्राई हो जाएंगे, थोड़ा सा ही हमारे मसाले क्रैकल हो जाएंगे, तो हम इसमें ऐड कर देंगे जो हमने स्टार्टिंग में आलू कट किए थे उन आलू को ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स कर देंगे आलू को इन सभी मसाले के साथ और दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर ढककर रख देंगे, जिससे हमारे ये जो आलू हैं वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो दो मिनट बाद हम इसको चेक करेंगे। तो दो मिनट हो चुके हैं, हमने इनको लो फ्लेम पर रखा था। आलू देखिए हमारे सॉफ्ट से हो गए हैं और अच्छे से ये इन मसालों के साथ मिक्स भी हो गए हैं।
अब इसमें ऐड कर देंगे जो हमने भिंडी कट करी थी। फ्लेम को लो करके हम भिंडी को इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से आलू और भिंडी को मिक्स कर देंगे। एक से दो मिनट लगेंगे हमें इसको अच्छे से मिक्स करने में और फ्लेम को हमें यहाँ पर लो ही रखना है। तो बहुत ही आसान और मज़ेदार रेसिपी है। एक बार मेरे कहने से ही इस आलू भिंडी की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। तो देखिए हमने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसको ढककर रख देते हैं हम लो फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए, जिससे हमारी भिंडी जो है वो हल्की सी सॉफ्ट हो जाए। अब इसको हमने खोल कर देखा है। अब इसमें ऐड कर देंगे हम कुछ ड्राई मसाले। तो भिंडी हमारी सॉफ्ट हो चुकी है। इसमें ऐड कर देंगे सबसे पहले हम हाफ़ टी स्पून धनिया पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, क्वार्टर टी स्पून ऐड कर देंगे इसमें हल्दी powder, half teaspoon red chilli powder. आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं क्योंकि हमने इसमें ग्रीन चिली और रेड चिली का भी यूज़ किया है। और हाफ़ टी स्पून इसको एक टेंगी सा फ्लेवर देने के लिए ऐड करेंगे हम चाट मसाला। तो आप इसमें अगर चाट मसाला ऐड कर रहे हैं तो आपको नमक को ध्यान से ऐड करना है क्योंकि चाट मसाले में भी नमक होता है, तो वो नहीं तो आपका नमक ज़्यादा हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पर पाव भर भिंडी ली थी, उसी के अकॉर्डिंग मैंने मसालों की क्वांटिटी को रखा है। आप भिंडी के अकॉर्डिंग ही मसाले ऐड करें। तीन से चार मिनट के लिए इसे लो फ्लेम पर मैंने ढककर रख दिया था और देखिए खिली खिली हमारी आलू भिंडी बनकर तैयार है। आलू और भिंडी दोनों ही सॉफ्ट हो चुकी हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। फिर से लेकर आऊँगी आप सभी के लिए ऐसी ही मज़ेदार इंस्टेंट झटपट रेसिपी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिएगा।